नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। आपके साथ मैं हूं आपका astrofriend santosh santoshi. 13 अगस्त, नया दिन नया सवेरा। आज और आप हमसे अभी Lucknow में मुलाकात कर सकते हैं। नंबर आपके सामने चल ही रहा है, किसी भी नंबर पर कॉल कर लीजिए और व्हाट्सएप करिए और तुरंत आ जाइए। मतलब एडवांस देने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट मिल सकते हैं। बस nine nine one zero two nine one eight five zero पर व्हाट्सएप करना होगा आपको और पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। शुरुआत आइए कर देते हैं अब आज के पंचांग का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
भाद्रपद माह कृष्ण पक्ष द्वितीया तिथि, चंद्रमा कुंभ राशि में, नक्षत्र आज का शतभिषा है। योग रहेगा शोभन। तदनुसार दिनांक 13 अगस्त दिन शनिवार। शनिवार को राहु काल का समय सुबह 9 बजे से दस बजकर तीस मिनट तक और गुलिक काल का समय रहेगा सुबह 6 बजे से सात बजकर तीस मिनट तक। राहु काल में नए और शुभ काम बिल्कुल भी नहीं करने हैं और गुलिक काल में आप काम कर सकते हैं। अब आइए जानते हैं आज की शुभ भविष्य वाणी। मेष राशि, प्रयास तेज करिएगा, सफलता मिल जाएगी। व्यापार थोड़ा सा रुकेगा, मुश्किलें आएंगी। प्राइवेट सेक्टर शुभता है, किसी तरह की दिक्कत नहीं होगी। सरकारी क्षेत्र में लाभ होगा, गवर्नमेंट सेक्टर फायदा देगा। दाम्पत्य जीवन थोड़ा सा अलग तरह से आज आपको हैंडल करना होगा। लव लाइफ बहुत अच्छा है, समस्याओं से बाहर निकलेंगे। स्वास्थ्य के मामले में आज डाइजेशन और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग के तौर पर देखा जाए तो आज क्या करना होगा आपको, किसी ज़रूरतमंद को दवा का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है, आज दूसरों से उम्मीद नहीं करनी है। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत बहत्तर, सेवेंटी टू। वृषभ राशि, चिंताओं से बाहर आएंगे, मुश्किलों का हल निकलेगा, पढ़ाई अच्छी चलेगी। व्यापार थोड़ा सा नुकसान दे रहा है, सोच समझकर फैसला करिएगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अच्छे अवसर देगा, मुश्किलों का हल निकलेगा, नई नौकरी की संभावना है। सरकारी क्षेत्र में तनाव खत्म हो रहा है, मानसिक शांति मिलेगी। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए कुछ विशेष लाभ के अवसर देगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीत रहा है, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे।
लव लाइफ में थोड़ा सा उठापटक आज महसूस होगा, जिस पर आपको अंकुश लगाने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और दांतों की तकलीफ हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि वृषभ है? आज भगवान शिव का ध्यान करिएगा, भोलेनाथ का, और किसी ज़रूरतमंद को शहद का दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज अपना वाहन उधार नहीं देना है। शुभ रंग आपके लिए आज हरा, भाग्य प्रतिशत तिरसठ। मिथुन राशि, पढ़ाई में आज मन भी लगेगा, शिक्षा अच्छी चलेगी, व्यापारिक नुकसान खत्म होगा, प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज अवसर देगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को लेकर के आज आपको सजग रहने की आवश्यकता है। कुछ मुश्किलें यहाँ पर आ रही हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा। प्रयोग क्या करना चाहिए बताएंगे हम। लव लाइफ की बात कर लेते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा संबंध विच्छेद की तरफ इशारे मिलते हैं। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मिथुन है? आज मिथुन राशि वालों को किसी ज़रूरतमंद को फल का दान कर दीजिए मौसमी। क्या नहीं करना है? उधार नहीं देना है। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत चौवन। कर्क राशि, पढ़ाई में आज खूब मन लगेगा, शिक्षा की स्थिति सुधर रही है, अवसर अच्छे मिलेंगे, लाभ होता जाएगा। व्यापार की नुकसान हो सकता है, रिस्क मत लीजिएगा। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज बहुत शुभ प्रभाव दिखाएगा, जिसका आपको पूरा एडवांटेज मिलेगा। सरकारी क्षेत्र में सुधार होगा, गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की समस्या परेशानी नहीं है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा एक दूसरे को। लव लाइफ आज विवाह की चर्चा कर सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, आंखों की समस्या और लीवर में समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि आज आज कर्क वालों को क्या प्रयोग करना है? सरसों का तेल तीन बूंद अपने दाहिनी हथेली पर रखें और किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है? कर्क वालों को आज लंबी यात्रा नहीं करना है। शुभ रंग सफेद, भाग्य प्रतिशत साठ। सिंह राशि, पढ़ाई अच्छी चलेगी, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। व्यापार दिव्य है, बिजनेस में सुधार होगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज नए काम करेगा, प्राइवेट सेक्टर में लाभ के अवसर बनेंगे। सरकारी क्षेत्र तनाव दे सकता है, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन देखा जाए तो सुधारने की तरफ है।
दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा रहेगा, किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। हर कदम पर आपको शुभता बनी रहेगी। लव लाइफ को लेकर के थोड़ा सा सावधान रहिएगा। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि सिंह है? प्रयोग के तौर पर आज किसी छोटे बच्चे को टॉफ़ी चॉकलेट देना शुभ होगा। सिंह राशि वालों को क्या नहीं करना है? अपने रहस्य किसी को बताने नहीं है। शुभ रंग ब्राउन, भाग्य प्रतिशत तिरसठ। कन्या राशि, पढ़ाई के लिए नुकसान की भरपाई आज कर सकते हैं। शिक्षा में संतुलन बना रहेगा। व्यापार अच्छा चलेगा, रुके कार्य गतिमान होंगे, मुश्किलों का हल निकलेगा। प्राइवेट सेक्टर के लिए थोड़ा सा सावधान रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र वालों को कुछ विशेष अवसर मिलेगा। गवर्नमेंट सेक्टर वालों को आज काम में मन लगेगा। दाम्पत्य जीवन थोड़ा सा नुकसान दे रहा है। पति पत्नी के बीच थोड़ा सा अपने आप को संभालने की ज़रूरत है। लव लाइफ बहुत अनुकूल है। चिंताओं से बाहर निकलेंगे और कुछ बड़ी पहचान करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में किडनी, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए आज कन्या वालों को? ओम हंग हनुमते नमः। ग्यारह बार इस मंत्र का जाप करिएगा। क्या नहीं करना है आज? बड़बोलापन नहीं दिखाना है। शुभ रंग केसरिया, ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत तिरपन, फिफ्टी थ्री। तुला राशि, पढ़ाई में आज मन लगाएंगे और इसका रिजल्ट भी पाएंगे। शिक्षा की स्थिति हर तरह से आपके अनुकूल है। व्यापार नुकसान की भरपाई होगी, बिजनेस में कुछ अच्छा करेंगे जिसका लाभ होगा। प्राइवेट सेक्टर बहुत अच्छा रहेगा, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र में परिस्थितियां थोड़ी सी प्रतिकूल हैं, गवर्नमेंट सेक्टर को थोड़ा सावधानी के साथ ध्यान दीजिएगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ की स्थिति को सावधानी के साथ कदम बढ़ाइएगा। स्वास्थ्य के मामले में तुला राशि वालों को आज किडनी की समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि तुला है? तुला राशि वालों को आज दूर्वा का टुकड़ा, दूब घास सर से तीन बार उल्टा बार कर कहीं डालना है। क्या नहीं करना है? अपने राज नहीं बताने हैं। पीले रंग की शुभता में आज पैंसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है।
वृश्चिक राशि, थोड़ा उद्विग्नता रहेगी, परेशानी होगी। व्यापार को लेकर सजग रहे, बिजनेस परेशान कर रहा है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अच्छा अवसर देगा, लेकिन प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह की समस्या नहीं होगी। सरकारी क्षेत्र में टॉप पे जाएंगे। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए मानसिक शांति देगा। दाम्पत्य जीवन को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है, यहाँ पर चिंताएं बढ़ सकती हैं। लव लाइफ बहुत अनुकूल है, हर प्रकार से शुभ रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में आंख और बैक की समस्या दिखाई देती है। क्या प्रयोग करना चाहिए वृश्चिक वालों को? ओम गंगणपतये नमः। ग्यारह बार इस मंत्र का जाप करें। क्या नहीं करना है? दूसरों पे हंसना नहीं है। शुभ रंग काला, भाग्य प्रतिशत पचास। धनुराशि, शिक्षा बहुत अनुकूल है, पढ़ाई में अवसर मिलेंगे, लाभ भी होगा। व्यापार थोड़ा तकलीफ देह तो है, बिजनेस में आपको आज नुकसान होगा। प्राइवेट सेक्टर के लिए आज सजग रहने की आवश्यकता है, मन लगाइएगा काम में। सरकारी क्षेत्र बहुत अच्छा है, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। गवर्नमेंट सेक्टर आप पर आज राज करेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ बहुत अनुकूल है, किसी तरह की दिक्कत नहीं होगी। स्वास्थ्य के मामले में पेट और किडनी की समस्या आज दिखती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि धनु है? भगवान विष्णु का ध्यान करें और ओम ब्रीम बृहस्पतये नमः का जाप करिए। क्या नहीं करना है? आज लंबी यात्रा नहीं करना है। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत छप्पन, फिफ्टी सिक्स। मकर राशि बहुत शुभ स्थिति में है, पढ़ाई एकदम अच्छी चलेगी, शिक्षा में कोई दिक्कत दोष नहीं है। व्यापार अनुकूलता देखा, बिजनेस में आगे बढ़ेंगे आप। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए मुश्किलों का हल दे रहा है, प्राइवेट सेक्टर में लाभ होगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में सुधार लाने का प्रयास करें। गवर्नमेंट सेक्टर को जितना सुधार सकते हैं उतना सुधारें। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और पति के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ की स्थिति ठीक नहीं है, इसको लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में पेट और बैक की समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए? भगवान शनिदेव का ध्यान करें। ओम शम शनिश्चराय नमः। ग्यारह बार इस मंत्र का जाप करिएगा। क्या नहीं करना है? आज दूसरों से उम्मीद नहीं करनी है। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत पैंसठ, सिक्सटी फाइव।
कुंभ राशि, दिनांक 13 अगस्त, शिक्षा बहुत अनुकूल है, पढ़ाई खूब करेंगे, अवसर भी अच्छे मिलेंगे, इसका लाभ भी लेंगे आप। व्यापार के लिए आज तनाव से मुक्ति की योजना बनाइए। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अच्छे अवसर देगा, प्राइवेट सेक्टर में शुभता बनी रहेगी। सरकारी क्षेत्र में आज कुछ गड़बड़ हो सकता है, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर के सजग रहिएगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ को लेकर के आपको सजग रहना है, लव लाइफ में मुश्किलें आ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में किडनी और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए? कुंभ राशि वालों को प्रयोग के तौर पर किसी छोटे बच्चे को कुछ खाने पीने की वस्तु देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? बड़बोलापन नहीं दिखाना है। शुभ रंग स्लेटी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन, फिफ्टी सेवन। अंतिम राशि मीन, पढ़ाई तो हो ही रही है, शिक्षा में आज सुधार भी कर लेंगे। व्यापार को लेकर के आज थोड़ा चिंता बढ़ सकती है, बाहर से कोई ऑर्डर कैंसिल हो सकता है जिससे आपको मुश्किलें आएंगी। प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह की रुकावट परेशानी नहीं है, इसमें आपको सजगता के साथ कदम बढ़ाना होगा। सरकारी क्षेत्र में उलझनें बढ़ रही हैं, गवर्नमेंट सेक्टर में आप परेशान होंगे। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीत रहा है, कदम आगे बढ़ेगा, बच्चों का सुख मिलेगा। लव लाइफ को लेकर तनाव बढ़ सकता है जिसमें आपको उलझन होगी। स्वास्थ्य के मामले में पेट, आंख और किडनी की समस्या दर्शाता है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि मीन है? ओम हंग हनुमतये नमः। बजरंग बली का ध्यान करके इस मंत्र का ग्यारह बार जाप करें। क्या नहीं करना है? आज दूसरों के बातों में नहीं आना है। शुभ रंग आपके लिए गुलाबी, भाग्य प्रतिशत सड़सठ, सड़सठ। मेष से लेकर मीन तक अब आइए जानते हैं आज का दिव्य भाग्याक्षर। मेष राशि ज अक्षर, वृषभ राशि फ अक्षर, मिथुन राशि ख अक्षर, कर्क राशि ग अक्षर, सिंह राशि प अक्षर, कन्या राशि थ अक्षर, तुला राशि भ अक्षर, वृश्चिक राशि ज अक्षर, धनु राशि ह अक्षर, मकर राशि थ अक्षर, कुंभ राशि फ अक्षर, मीन राशि व अक्षर। ये शुभ भाग्याक्षर सादे चौकोर कागज पर लिखना है और अपने पास रख लेना है। आज कई सक्सेस की सात लौंग सर से उल्टा वार कर कपूर से जला दीजिएगा घर के बाहर, बस।
जिसका आज शुभ जन्मदिन है, किसी अस्पताल में, विद्यालय में कहीं पीपल या बरगद के पौधे लगा दीजिएगा और बच्चे या बुजुर्ग को दवा का दान करिएगा। जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, किसी ज़रूरतमंद को कुछ खाने की वस्तु देकर पब्लिक प्लेस पर पीपल या बरगद का पौधा कहीं लगाना शुभ होगा। तो भैया आज हमसे आप GHAZIABAD, कल से आप हमसे GHAZIABAD मिल सकते हैं, हम आपके साथ जुड़े रहेंगे और आज और अभी मुलाकात कर सकते हैं Lucknow में। तुरंत चले आइएगा, लेट मत करिएगा। बहुत बहुत आभार, नमस्कार, श्री राधे।